हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू दिक्षान किचन तो भिंडी की सब्सी तो अपने कई बार बनाई भी होगी और कई भार खाई भी होगी लेकिन आज मैं आपके लिए कहा हम भिंडी की एकदम नई और एकदम मसीदा रेशीपी और ये भिंडी इससे पहले आपने कभी नहीं बनाई होगी तो चलिए आज की इस मसाला भिंडी की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने भी वीडियो को अब तक लाइक नहीं कर रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा तो भिंडी की सब्सी बनाने के लि मतलग की सेंटर में इसेहें करके और भिंडी के एकी पीस में करेंगे इसे पतले नगे यह देखिए, मैं आपको एक दूसरी भिंडी भी cut career, कर देंगे, फिर इसको बीच में से काट लेंगे और एक ही पीस में से दो पीस कर देंगे, देख सकते हैं और जब आप हिंडी क ऐसे पतले-पतले पीस में cut कर तो भिंडी खाने में भी अच्छी लगती है, और दिखनें म के साथ साथ हम इसमें एक इंच कटावा अध्रका टुकडा एट कर देंगे और आदी छोटी चमच के करीब जीरा एट कर देंगे और बिना पानी डाले टमाटरों अध्रक और जीर को अच्छी तरीके से पीस लेंगे तो चलिए यहाँ पर मैंने टमाटर की प्यूवी बना लिया आप देख सकते हैं इसका कलर भी काफी अच्छा आगया है तो अब चलते हैं नेक्स टेप पर तो यहाँ पर मैंने एक पैनली है जिसमें मैंने तीन से चार चमच के करीब ऑईल एट किया है तो ऑईल को सबसे पहल के तीन से चार हरी मिर्च तो मैंने इन हरी मिर्च को कटनी किया है ऐसे डालिएगा साबूत तो ज्यादा अच्छा फलेवर देगी हरी मिर्च और हर इमिज को पकने देंगे जैसी हर इमिज पक जाएगी हलका सा मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइस के प्यास लिया थे जिसको मैंने से पतले-पतले पीस में कट कर देंगे तो जब भी आप प्यास लेना उसको पतला-पतला शेप में कट करें भिंडी में जादा अच्छ अच्छी तरीके से पग चुके और कलर भीना हलका सा लाइट ओ गया और प्यास भी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गया है तो अब हम इसमें मसाले आइट कर देंगे जो हम अच्छी तरीके से तेल में भूनेंगे तो सबसे पहले इसमें जाएगा आदी चोटी चमच के करीब हल्दी पाउडर आदी चोटी चमच के करीब लाल मिर्च पाउडर लाल मिर्च पाउडर का यूस कमी करिएगा क्योंकि आप इसमें हरीमिज का भी यूज़ करेंगे एक चमच के करीब धनिया पाउडर और अच्छी तरीके से इन सभी मसालों को भून लेंगे प्याज के साथ ही मसालों को डालीगा इससे क्या अभी तेल गरम है तो मसाले अच्छी तरीके से भून जाएंगे मैं थोड़ा सा पानी नमक, खर देंगे। और सक्तु humor, चुक्य यसलेिछ, पादनी करके भी देगे। इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी आट करेंगे आप देख सकते हो मसाला कितना बढ़िया भुना और उसका रंग कितना अच्छा है तो पानी जाद आट नहीं करना है बिल्कुल थोड़ा सा करना है तो वन फोर्थ कप के करीम मैंने यहाँ पर पानी आट किया है अब देख सकते हो और अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम टमाटर को और प्यास को अच्छी तरीके से पका लेंगे क्योंकि हमने इसमें पानी आट किया है तो मैंने इसको अच्छी तरीके से पका लिया आप देख सकते हो तो अब हम इसमें भिंडी एट कर देंगे इसी समय पर तो यहाँ पर मैंने भिंडी को अच्छी तरीके से पतले पतले शेप में कट कर लिया आप देख सकते हो तो तो इस सारी भिंडी हम मसालय में 버श कर देगे और भिंडी को अच्छी तरीकिसे मसालय के साथ मिक्स कर लेंगे तो मैंने भिंडी को मसालों के साथ अच्छी तरिके से mix कर लिए आप देख सकते हो तो अब हम भिंडी को पकने देंगे तो एक बात ध्यान रखिए जब भी आप भिंडी पका है ना जो भी आप बरतन में भिंडी पका रहे हैं उसको cover ना करें लेट से उससे क्या ओकना भिंडी खिली-खिली बनेगी वनना भिंडी चिपकी-चिपकी रहती है तो बीच-बीच में हम भिंडी को ऐसे मिक्स करते रहेंगे ताकि भिंडी जले न और इसको अच्छे से पकने देंगे तो चलिए यहाँ पर हमारी भिंडी अच्छी तरीके से पक चुकिया आप देख सकते हो तो इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से और यह देख सकते हो कितनी बढ़िया रंग आ गया है इसका और मैं आपको थोड़ा सा पास से दिखा देता हूँ यह देखिए देख सकते हो आप कितना बढ़िया रंगा है और भिंडी ने जादा तेल भी अब्जॉब नहीं किया है तो लास्ट में हम इसमें कुछ चीज़ा एट कर देंगे तो सबसे पहले इसमें जाएगा आदी शोटी चमच के करीब आमचुक पाउडर आदी शोटी चमच के करीब गरम मसाला पाउडर और बारी कटावा धनिया और अच्छी तरीके से इन सभी चीज़ों को भिंडी के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और यहाँ पर मैंने अच्छी से इन चीज़ों को भिंडी के साथ मिक्स कर दिया और यहाँ पर हमारी भिंडी बनके तयार है तो ग्यास को कर दिंगे ओफ और अब चलते हैं भिंडी को सर्व करने के स्टेप पर और ये लीजिए बिल्कुल तयार है हमारी भिंडी बनके और मैंने इसको किया पालक की रोटी के साथ सर्व ये कॉंबिनेशन सबसे बेस्ट है पालक की रोटी और भिंडी की सबजी तो मैं आपको एक टुकड़ा तोड़के भी दिखाता हूँ ये देख सकते हूँ आप कितनी मसिदार भिंडी और कितनी खिली खिली भिंडी है जब आप इसको सर्व करेंगे अपने परिवार को तो ये भिंडी सबको बहुत पसंद आएगी और इसका टेस्ट है न बाकी भिंडी जो आप बनाते हो उसकी तरह निया काफी अलग टेस्ट आएगा इसका क्योंकि हमने इसको एक नई तरीके से बनाया है और ये मेरे ची देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया लगी हो खाने में भी काफी टेस्टी है ये मेरे चैनल दिक्षान की चन को भी सबस्क्राइब करिएगा और हाँ बैल आइकन को जरूर क्लिक करिएगा ताकि मेरी कोई भी वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके तो जल्दी मिलूँगा आपसे एक और नई और एक मज़िजार रेसीपी लेकर थैंक्स वर वाचिंग बाई बाई